नमस्कार सभी को, आप सभी का स्वागत है Ours Education के यूट्यूब चैनल पे। सीटी का करेक्शन लिंक आप सभी जानते हैं अभी एक्टिवेट है और अभी काम चल रहा है। अगर किसी को किसी तरह की करेक्शन करवानी है, अपना प्रोविजनल इसमें से हटवाना है तो आप हटवा सकते हो। तो Complete Process इस वीडियो में देखने वाले हैं कि क्या Complete Process रहेगा। मैंने आप सभी को एक चीज़ बताई थी कि थोड़ा सा वेट करो, जैसे ही आठ दस तारीख के आसपास हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से ये आपका Complete Process हो सकता है। वैसे इसकी लास्ट डेट आपकी कितनी है, सोलह फरवरी, लेकिन उससे पहले जैसे ही आप वीडियो देख रहे हो आज के दिन यानी ग्यारह फरवरी बारह फरवरी के आसपास आप अपना काम कंप्लीट कर लेना, वरना बाद में साइट में काफ़ी ज़्यादा इशू हो सकता है क्योंकि सभी बच्चे जितने भी हैं वो लगभग लास्ट डेट का वेट करते हैं। ओके, शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं आपको क्या काम करना है। सबसे पहले आपको ये साइट ओपन करने से पहले आपको जाना है एच एस एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और एच एस एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जो नोटिस मिलेगा वो पब्लिक नोटिस के सेक्शन में मिलेगा। वैसे ये नोटिस मैंने टेलीग्राम पे शेयर कर दिया, आप जाकर वहाँ से भी इसको देख सकते हैं। तो पब्लिक नोटिस के सेक्शन के अंदर आपका कौन सा नोटिस दिया गया, जो आपका नो जॉब का जो आपका सर्टिफिकेट है, जो हम कह सकते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन एच एस एस सी ने मांगा था, वो आपको यहाँ पर मिलेगा। हम्म, देखो वो मैं टेलीग्राम पे आपके साथ शेयर कर दूंगा, तो वहाँ से भी आप इसको देख सकते हैं। ये रहा आपका नो जॉब का। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये फॉर्म आपको प्रिंट करवाना है। इसके प्रिंट करवाने के बाद आपको कहाँ पर जाना है, ये जो सेकंड पेज है इसके अंदर इसका आपको प्रिंट निकलवाना है। और प्रिंट निकलवाने के बाद आपको यहाँ पर अपना नाम फिल करना है। उसके बाद आपका फादर नेम हो जाएगा, एज आपको भरनी है, आपका एड्रेस भरना है। इसके बाद आपको भरना है अपना परिवार पहचान पत्र इसके अंदर। उसके बाद आपको अपना आधार नंबर, ठीक, ये चीज़ भरी गई। इसके बाद ये सारी चीज़ भरने के बाद आपको यहाँ पर प्लेस जो है वो आपका प्लेस लिखना है, अपनी डिस्ट्रिक्ट लिख देना है। इसके अंदर डेट भरनी है जिस दिन आप ये फॉर्म अपना लगा रहे हो, ठीक। कहीं आपने सुना होगा कि इसमें डेट आपकी बनी है जुलाई से पहले वाली, वो बिल्कुल नहीं भरनी क्योंकि इसमें आपका यहाँ पर साफ साफ दे रखा है। देखो यहाँ पर साफ साफ दे रखा है कि आप इसको डिक्लेयर कर रहे हो कि दस सात दो हज़ार बाईस तक मेरे घर में ये सारी कंडीशन आपकी फॉलो हो रही है, तो आपको यहाँ पर डेट जो तब की भरनी है जिस टाइम आप ये फॉर्म सबमिट कर रहे हो सीटी की वन टाइम रजिस्ट्रेशन साइट के ऊपर, ठीक। अब इसमें आपकी कंडीशन कौन-कौन सी आप सभी जानते हैं। पहली बात, किस किस को ये फॉर्म भरना जरूरी है, किस किस को यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने जरूरी है। देखो, एक तो कोई कैंडिडेट जो कि आपका जनरल का होगा और उसने कोई नंबर नहीं लिया तो उसको कुछ भी नहीं करना। करना किसको है, कोई किसी कैटेगरी से बिलोंग करता है उसको अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट इसमें लगाना है। दूसरा, किसी ने भी एक्स्ट्रा नंबर क्लेम करें, चाहे वो एक्सपीरियंस के हैं, चाहे नो जॉब के हैं, चाहे फादरलेस के हैं, उनको इसके अंदर आपके डॉक्यूमेंट अपडेट करना जरूरी है। ओके, उसके अलावा प्रोविजनल वालों को तो मस्ट है, उनको तो करना ही करना है। अब देखो, इसमें एक चीज़ आप सभी ये चीज़ ध्यान रखना, जो आपकी जितनी भी डाटा है, जितनी भी आपकी इनकम है, चाहे जॉब है, वो देखी जाएगी आपकी दस जुलाई दो हज़ार बाईस तक इनकम आपकी एक लाख अस्सी हज़ार से कम होनी चाहिए। अगर किसी के पास फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस तेईस का आपके पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट नहीं है, यानी कि आपकी फैमिली आईडी जो है वो आपकी ये नहीं है, तो आप पहली वाली लगा सकते हो। वैसे अभी ये फैमिली आईडी ये मांग भी नहीं रही। आपको क्या करना है, सिर्फ सिर्फ ये नो जॉब का सर्टिफिकेट लगाना है और इसमें आपको ये करना है कि बिल्कुल मेरे घर में ये चीज़ें आपकी सारी फुलफिल करती है ये कंडीशन।
इसमें आपका क्या क्या कैंडिडेट काउंट होगा इसके अंदर देखो, मेल के अंदर आपका कैंडिडेट में काउंट होगा उसका फादर, उसकी मदर, उसकी वाइफ, उसका अनमेरिड ब्रदर और उसका सन। ओके, इसमें आपका ना तो सिस्टर का वर्ड इसके अंदर काउंट किया गया और ना ही इसमें मैरिड ब्रदर का काउंट होगा, ना ही दादा का काउंट है, ना ही दादी का काउंट है, उनका काउंट नहीं होगा। सिर्फ इसमें जो नाम दे रखा है इनकी इनकम आपकी एक लाख अस्सी हज़ार से ऊपर नहीं होनी चाहिए। बेशक आपकी फैमिली आईडी एक ही हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, एक होगी तो उसमें जो जो ये नाम दिए गए ना आपका हो जाएगा, आपके फादर का हो जाएगा, मदर है, इनके आगे जो इनकम है उनको काउंट कर लेना, वो एक लाख अस्सी हज़ार से ऊपर नहीं होनी चाहिए, ठीक। बाकी कोई दिक्कत नहीं इसके अंदर। फीमेल का यहाँ पर दिया गया मैरिड के अंदर वो खुद हो जाएगी, हस्बैंड हो जाएगा, उसके ससुर सास, उसके अनमैरिड आपका देवर होगा या उसका लड़का जो है वो इसमें काउंट हो जाएगा, ठीक। लड़की इसमें भी काउंट नहीं है। अनमैरिड है तो उसमें हर सेल्फ हो जाएगा, हर फादर हो जाएंगे, मदर हो जाएंगे, अनमैरिड ब्रदर, ये कंडीशन है इसके अंदर। ओके, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको डेट मेंशन करनी है, उसके बाद आपको प्लेस लिखना है, उसके बाद आपको यहाँ पर सिग्नेचर करना है और इसकी एक पीडीएफ बनाकर 500 केबी से कम की पीडीएफ होनी चाहिए, एक फोल्डर के अंदर पहले से ही सेव करके रख लो। एक तो ये करना है। दूसरा, जिसको भी अपनी कैटेगरी के कैटेगरी जिन्होंने कोई भी क्लेम करी है तो वो कैटेगरी से जुड़ा हुआ अपना सर्टिफिकेट अपना पहले ही उसकी पीडीएफ 500 केबी से कम बनाकर पहले एक फोल्डर के अंदर सेव कर लें। जैसे कि आ, कोई भी फोल्डर होगा उसके अंदर आप सेव कर सकते हैं, क्योंकि जैसे ही आप ये पोर्टल ओपन करते हो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें एक साथ करनी पड़ेगी और एक साथ करोगे उसके साथ या जैसे ही आपने प्रिंट प्रीव्यू करा, चलो आगे देखते हैं इसके अंदर, फिर बात करते हैं इसमें। ओके, यहाँ पर आपको किन किन को करना जरूरी है तो वो तो आप इसके अंदर पढ़ सकते हो कि सबसे पहली बात जो सिर्फ हरियाणा का कैंडिडेट है वो इसमें कर सकता है चेंज। दूसरा, जिसको ने यहाँ पर 38 नंबर या उससे ज़्यादा नंबर लिए हैं सिर्फ उनको यहाँ पर करना कंपलसरी है, ठीक, मतलब वो ही इसके अंदर आपके चेंजेस कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको अपना लॉगिन, अपना मोबाइल नंबर फिल करना है, कैप्चा फिल करो, फिर लॉगिन करो। मैं इसमें कर लेता हूँ, फिर उसके बाद हम आगे का प्रोसेस देखते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर इसमें फिल कर देते हो अपना मोबाइल नंबर और इसमें अपना ओटीपी फिल कर दोगे, उसके जस्ट बाद आपके सामने एक पेज ओपन होगा। इस पेज के अंदर आपकी कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई है, आपको ये सभी पढ़ लेना है इसको आराम से, क्या क्या इंस्ट्रक्शन है इसके अंदर। तो इन सभी इंस्ट्रक्शन को पढ़ने के बाद आपको जाना है सबसे लास्ट पेज के अंदर और यहाँ पर लास्ट के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर I agree पे क्लिक करके और आपको क्या करना है, सबमिट करना है इसमें। ये सारी जैसे ही आप इसमें सबमिट करते हो, सबमिट करने के जस्ट बाद आपके सामने आपका फॉर्म ओपन होगा। इसमें फॉर्म के आपके ऊपर का जो पार्ट है उसके अंदर आपको दिखाई देगा, आपकी कंप्लीट डिटेल होगी उसके अंदर, आपका नेम, फादर नेम, आपका स्कोर कितना है, आपकी डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, सारी चीज़ें मेंशन होगी। उसके नीचे दिया गया आपका वेरिफिकेशन या सत्यापन करने के बारे में यहाँ पर दिया गया है और इसमें आपके क्या क्या ऑप्शन दिए गए, एक तो कास्ट कैटेगरी के लिए, एक सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया जो है उसके लिए, एक ई डब्ल्यू एस के लिए, एक आपका एक्स सर्विसमैन के लिए। देखो कास्ट कैटेगरी ईडब्ल्यूएस को छोड़कर जितनी भी कैटेगरी वाले हैं उनको कहाँ पर जाना है, इस कास्ट कैटेगरी पर क्लिक करना है। ओके, सोशो इकोनॉमिक मार्क्स वालों को यहाँ पर क्लिक करना है, ईडब्ल्यूएस वालों को सिर्फ यहाँ पर करना है, उनको कास्ट वाले में नहीं जाना। इधर एक्स सर्विसमैन वाले जिनको जनरल में काउंट किया गया था क्योंकि परिवार पहचान पत्र के अकॉर्डिंग आपके डाटा उठाया गया था, उसमें आपका एक्स सर्विसमैन कैटेगरी नहीं थी, तो इसीलिए आपको क्या करना है, एक्स सर्विसमैन वालों को यहाँ पर जाना है। अब मेनली सबसे ज़्यादा दिक्कत आया था किसको, ईडब्ल्यूएस को, तो ईडब्ल्यूएस वाले यहाँ पर क्लिक करेंगे।
ओके, इसके साथ ही जो एक्स्ट्रा नंबर जिन्होंने क्लेम करे हैं वो भी यहाँ पर क्लिक करेंगे। दोनों को एक साथ काम करना है ये सारे के सारे, क्योंकि एक बार आपने सबमिट कर दिया उसके बाद दोबारा आपके पास ऑप्शन नहीं बचेगा। अब देखो candidate are allowed to verify या विड्रॉ, आप सिर्फ वेरीफाई कर सकते हो या विड्रॉ कर सकते हो, क्लेम नहीं कर सकते इसके अंदर। जिन्होंने पहले क्लेम नहीं किया था वो अब क्लेम नहीं कर सकते। सिर्फ और सिर्फ अगर पहले किसी ने क्लेम करे थे वो वेरीफाई करवाओ, अगर किसी के वेरीफाई नहीं हो रहे या उस कंडीशन को फुलफिल नहीं कर रहा तो वो अपने नंबर विड्रॉ करवा सकता है, ठीक। उसके बाद claim regarding their caste reservation और आपके एक्स्ट्रा मार्क्स जो है ओनली वन, सिर्फ एक बार, दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा। No further chance for the verification withdrawal of claim in C T form will be provided in to the candidate, दोबारा मौका इसके अंदर आपका नहीं दिया जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखनी है, ये लास्ट में जो प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करने से पहले एक बार फॉर्म को अच्छे से देख लेना, क्योंकि जैसे ही प्रिंट प्रीव्यू कर दिया आपके पास दोबारा मौका नहीं बचेगा कि आप इसमें दोबारा से कुछ चीज़ें चेंज कर सको, ठीक। अब मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर क्या दिया गया, सबसे पहले हमने करा सोशियो इकोनॉमिक मार्क्स के बारे में, ओके, और अपना ई डब्ल्यू एस वाला भी यहाँ पर रहेगा। आ, हाँ देखो ये अपना सबसे पहले ऊपर वाला ये क्या है, सोशियो इकोनॉमिक मार्क्स के बारे में यहाँ पर दिया गया, सामाजिक आर्थिक मानदंड, नीचे दिया गया ई डब्ल्यू एस के बारे में। अब यहाँ पर दिया गया claim, claim in E W S, yes किया गया। यहाँ पर आपको इस पे करना है कि आई वांट टू वेरीफाई, मैं वेरीफाई करना चाहता हूँ, तो आपको यहाँ पर वेरीफाई करना पड़ेगा, ठीक। जैसे ही आप वेरीफाई पे ओके करते हो आपसे नीचे मांगेगा आपका ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर लगाना है, ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट नंबर लगाना है, कब इशू हुआ था वो डेट आपकी 10 जुलाई 2022 से पहले वाली होनी चाहिए। अगर आपके पास देखो वैसे तो आपका जो सर्टिफिकेट होता है वो आपका काउंट होता है अप्रैल 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक, लेकिन अगर आपने फिर भी नहीं बनवाया, मान लो कि अप्रैल 2022 के आसपास आपने नहीं बनवाया, तो आपके पास 21 वाला होगा जो हम मानते हैं लगभग 1 अप्रैल 2021 से लेकर एक इकतीस मार्च 2022 तक का, तो वो भी इसके अंदर आप लगा सकते हो। यानी फाइनेंशियल ईयर आप 2021-22 का भी लगा सकते हो अगर आपके पास 2022-23 का नहीं है, ओके। यहाँ पर आपको कास्ट सर्टिफिकेट आपका उसके अंदर नंबर शो होगा वो करना है। इश्यूटी अथॉरिटी तहसीलदार, जिस भी तहसीलदार के साइन है उसकी यहाँ पर आपको नाम लिखना है। जैसे मान लेते हैं तहसीलदार आपके करनाल, ठीक, तहसीलदार करनाल लिख देना, उनके द्वारा वो साइन है, तो वो आप अपना देख लेना आपके ई डब्ल्यू एस के अंदर किसका जो है, आपके ई डब्ल्यू एस के अंदर किसके द्वारा उसको वेरीफाई करा गया, ठीक, तो यहाँ पर आपको लगाना है। अब एक्स्ट्रा मार्क्स की बात करें तो एक्सपीरियंस के लगाने हैं तो वो यहाँ पर क्लिक करेगा ऊपर वाले में, नो जॉब वालों को क्लिक करना है तो वो यहाँ पर क्लिक करेगा। जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक किया नो जॉब वाले पे तो ये मांग रहे हैं यहाँ पर no government job in family OTR, यहाँ पर आपको भरने का कुछ ऑप्शन नहीं मिलेगा, यहाँ पर भी आपको कुछ भरने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। आपको यहाँ पर जाना है अपडेट क्लेम स्टेटस, तो आपको यहाँ पर जाने के बाद क्या रहेगा, आई वांट टू वेरीफाई। अगर जिसको देखो पहले हम बात कर लेते हैं जिनको नंबर विड्रॉ करवाने हैं, जिनको नंबर विड्रॉ करवाने वो सिर्फ और सिर्फ करेंगे आई वांट टू फॉरगेट, यानी मैं अपना दावा छोड़ना चाहता हूं, मैं अपने नंबर विड्रॉ करवाना चाहता हूं, तो वो यहाँ पर कर देगा अपना। तो यहाँ पर करने के बाद आपसे यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं मांगा जाएगा, देखो कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं मांगा ना, आपको सिर्फ और सिर्फ सबमिट करना उसमें नीचे जाकर। फिर भी अगर आपको यहाँ पर ये मान लेते हो किसी को क्लेम करना है तो यहाँ पर आप लिखोगे मैं अपने दावे की पुष्टि करना चाहता हूँ, और पुष्टि करने की जब बारी आएगी तो यहाँ पर आपके सामने दिया गया आपको जो एनेक्सर नो जॉब का जो सर्टिफिकेट है, यानी इनकम के बारे में भी दिया गया। वैसे इनकम का भी प्रावधान हटा दिया गया, अभी सिर्फ और सिर्फ आपको जो मैंने अभी आपको दिखाया था, किधर गया ये वाला, अभी सिर्फ और सिर्फ आपको ये वाला जो है अपडेट करना है इसके अंदर, क्योंकि अभी सिर्फ और सिर्फ ये सेल्फ वाला मांग रहे हैं, ठीक है। इसको भी हम यहाँ पर एक बार डाउनलोड कर लेते हैं। तो यही वाला है आपके सामने, ठीक, ये वाला सेम ही है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ओके। तो ये मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, WhatsApp group पे, वहां पर जाने के बाद इसका प्रिंट निकलवाओ, साइन करो और इसको पहले से इसकी पीडीएफ बनाकर तैयार रखो। अब यहाँ पर हमें चाहिए क्या, दो चीज़ें चाहिए। एक्सपीरियंस वालों को भी इसी तरह से करना है, एक्सपीरियंस पे जाओ, विड्रॉ करवाना है तो विड्रॉ करवाओ, उसमें आपको कुछ नहीं चाहिए, और क्लेम करना है तो क्लेम करने के लिए आपको सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा, ओके। हाँ जी, आगे इसमें क्या दिया गया है, यहाँ पर आपको चूज करना है सबसे पहले upload undertaking for no job, जो आप अभी हमने पढ़ा था कौन सा, जो नो जॉब वाला जो सर्टिफिकेट है ये वाला, इसको आपको पीडीएफ बनाकर तैयार रखना और यहाँ पर इसको चूज फाइल 500 केबी से कम इसको अपडेट कर देना, ठीक। अपडेट करने के जस्ट बाद आपको यहाँ पर नीचे अपना ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट का नंबर वहाँ पर मेंशन होता है वो लिखो। यहाँ पे इशू डेट कब की है, ईडब्ल्यूएस के नीचे आपकी डेट लिखी गई है वो मेंशन कर दो, और इशू अथॉरिटी कौन सी है वो अथॉरिटी का नाम लिखो, और यहाँ पर फाइनली आई हेयर बाई सारी चीज़ें मैं यहाँ पर कंफर्म करता हूँ, यहाँ पर टिक करके, और आपको क्या करना है यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू पर ओके कर देना है। एक बार करते हैं फिर मैं आप सभी को दिखाता हूँ। इसमें सारे डॉक्यूमेंट इसमें अपडेट करने के बाद आपके सामने अभी नीचे ऑप्शन आएगा, आई थिंक आपको विजिबल भी होगा। यहाँ पर देखो मैं शायद इसमें आगे आ गया, तो यहाँ पर ये देख सकते हो, कहाँ गया इसमें, चलो देखो यहाँ पर आपके सामने जो है यहाँ पर सबसे नीचे आपको शो होगा कौन सा प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने दिखाई देगा सबसे नीचे की साइड में, ओके। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पीछे बिल्कुल इधर जो लिखा गया प्रिंट प्रीव्यू लिखा गया, तो इस पर आपको ओके करना है ना, यहाँ पर ओके करने के बाद तो जैसे ही आप प्रिंट प्रीव्यू पर ओके करते हो आपके सामने एक चीज़ खुल कर आएगी। यहाँ पर आपको दिया गया है please make sure to check, जितने भी आपने ऑप्शन भरे हैं अभी तक सभी चीज़ों को अच्छे से जांच कर लें, क्योंकि फार्म सिर्फ एक ही बार प्रिंट किया जा सकता है। फार्म प्रिंट होने के बाद इसे बदला नहीं जा सकता। फार्म को प्रिंट करने के लिए यस दबाएं या फॉर्म को रद्द करने के लिए आप नो दबाएं। अगर आपको लगता है आपको कुछ चेक करना है तो आप कैंसिल करके चेक कर सकते हो, वरना आपको यहाँ पर क्या करना है ओके पर ओके कर देना। ओके, यहाँ पर ओके करता हूँ मैं इसको। इसको करने के बाद आपको वहाँ पर जैसे ही आप सबमिट पर ओके करते हो आपके सामने ये पेज ओपन होगा। यहाँ से आपको क्या करना है, अब देखो अभी तक डॉक्यूमेंट अपडेट करने का काम किनका था, जिनको कुछ क्लेम करने हैं, और जिनका जहाँ पर ऑप्शन आया था कि उनको कुछ भी क्लेम नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ विड्रॉ करवाना है। तो विड्रॉ करवाने के बाद भी आपके सामने इस तरह का एक पेज ओपन होगा, यानी आपके सारे चीज़ें दोबारा से इसमें शो हो जाएगी। आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ से प्रिंट करना है। जैसे ही आप प्रिंट करोगे तो आपके सामने ये पेज पूरा जो है इसकी एक प्रिंट कॉपी आपके सामने बनकर तैयार होगी। हालांकि जो आपने नो जॉब का भी जो सर्टिफिकेट लगाया था वो इसके अंदर शो नहीं होता, बहुत सारे बच्चों का नहीं शो हो रहा है इसमें। ईडब्ल्यूएस वाला जो आपने लगाया था उसकी यहाँ पर कुछ एक डेट और ये यहाँ पर मेंशन की, की होगी इसके अंदर, आई थिंक आपको विजिबल होगा। तो ये चीज़ें यहाँ पर दी होगी। लेकिन जैसे ही आप उसके अंदर जाते हो जो अपना आ, कौन सा दिया गया नो जॉब वाला, तो नो जॉब में आपको यहाँ पर कुछ भी चीज़ यहाँ पर नहीं दी होगी। ओके, तो यहाँ से आप कोशिश करना, अगर दोबारा लगाना चाहो तो इसमें लगा देना यहाँ पे।
ठीक, दोबारा लगाना चाहो लगा देना, ई डब्ल्यू एस अगर आपको दोबारा से लगाना हो तो आप लगा सकते हो इसमें, ठीक। और उसके बाद आपको क्या करना है, प्रिंट प्रीव्यू करके इसको आपको प्रिंट निकलवाना है और प्रिंट निकलवाने के बाद यहाँ पर कैंडिडेट साइन जो दिया गया यहाँ पर साइन करना है और दोबारा से इसको स्कैन करके यहाँ पर दिया गया अपलोड साइन स्कैन कॉपी, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, दोबारा से आपको इसमें अपलोड करना है यहाँ पर। और अपलोड करने के बाद यहाँ पर जो आपके सामने दिख रहा होगा इधर ये जो सबमिट का जो बटन है यहाँ पर आपको सबमिट करना है और आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना, ठीक। आई थिंक सारी चीज़ें आपको समझ आई होगी, फिर भी कोई डाउट हो कमेंट कर देना, ओके। और बस ये Complete Process था। इसके अलावा बस मेन बात यही है, पहले से अपने डॉक्यूमेंट तैयार रखना, नो जॉब का और आपका ई डब्ल्यू एस का, ठीक। ई डब्ल्यू एस वाला 2022 वाला नहीं है, 2021 वाला लगा देना। अगर फिर भी 21 वाला भी नहीं है तो 20 वाला लगा देना, क्योंकि फार्म जब भरे गए थे, ये फार्म भरे गए थे शायद जनवरी 2020 में निकले थे ना, तो जनवरी से मार्च के बीच में, तो हो सकता है कि आप पता बीच का नहीं हो। ई डब्ल्यू एस लगाना है आपको हरियाणा का, सेंटर का इसके अंदर नहीं लगाना, हरियाणा गवर्नमेंट लिखा होगा वो आपको इसके अंदर लगाना है, ठीक। और जिनके पास नहीं है उनको मैं बता देता हूँ, अभी से अपना बनवा लेना, अभी बनवा लेना, हो सकता है आपका ग्रुप डी में कहीं कभी भी ये मांग सकते हैं ना आगे आने वाले टाइम के अंदर, तो अभी बनवा लेना। और उसके बाद अगला अपना कौन सा हो गया, मार्च और अप्रैल, अप्रैल में 1 अप्रैल के बाद आप दोबारा से बनवा लेना, ताकि इन फ्यूचर जब भी ज़रूरत पड़े तो आपके पास एक हो कि हाँ मेरे पास अपना ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है। बनने के बाद डॉक्यूमेंट अपनी जीमेल के ऊपर अपलोड कर दिया करो, ताकि इन फ्यूचर ये ना ढूंढना पड़े कि वो कागज़ का पड़ा कहाँ पे है। मेल से उठाया और उसको आपने दिखाया कि हाँ मेरे पास ये डॉक्यूमेंट है, ठीक है। तो आई थिंक सारी चीज़ें क्लियर हुई होगी। लास्ट में आपको ये सबमिट जरूर करना है, इसके अंदर वो सबमिट कर देना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें, डाउट हो कमेंट कर देना। नो जॉब का सर्टिफिकेट अपने टेलीग्राम चैनल पे, WhatsApp group पे आप सभी को मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।